हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। तो आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि फर्स्ट गियर में लोग बोलते हैं फ्री स्टाइल के थोड़ी प्रॉब्लम आती है, तो वो गियर में क्या प्रॉब्लम है। एक्चुअली वो प्रॉब्लम नहीं है, वो इसका जो गियर रेशियो है वो थोड़ा शॉर्ट है। तो मैं आज आप लोग को समझा देता हूँ कि फर्स्ट गियर क्यों आप लोग को प्रॉब्लम देता है गाड़ी चलाते वक्त। तो इस वीडियो में ये बताने वाला हूँ। एंड इस वक्त हम ड्राइव कर रहे हैं सिटी में, दिखाओ तो ट्रैफिक है, ट्रैफिक में ही लोगों को अक्सर प्रॉब्लम आती है इसमें। तो इसीलिए मैं अभी आपको सारी चीज़ें समझा दूंगा कि क्या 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 कैसे आपको फर्स्ट गियर यूज़ करना है। एंड वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नीचे रेड कलर का बटन है दबा दीजिए। एंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कि ford freestyle के फर्स्ट गियर में थोड़ा सा लोग कहते हैं इश्यू आता है उनको, मतलब फर्स्ट गियर डालते वक्त फंस जाता है। जैसे अभी कार न्यूट्रल पे है, ऑन है, जीरो स्पीड खड़ी है कार, तो जब कार खड़ी है तो तो प्रॉब्लम नहीं आती है लोगों को। अक्सर लोगों को प्रॉब्लम तब आती है जब कार मोशन में रहती है बीस की स्पीड पे या स्लो पे सिटी में, तो गियर डालते हैं तो नहीं लगता है कई बार। तो वो प्रॉब्लम क्या है मैं आज आप लोग को पूरी चीज़ें बताने वाला हूँ। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि गियर अब मैं लगाता हूँ, फर्स्ट गियर मैंने लगा दिया, अभी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, सीधे लग गया। अब मैं स्टार्ट करता हूँ चलाना कार को। कि अभी मैं ट्वेंटी की स्पीड पे चल रहा हूँ, सेकंड गियर में हूँ मैं। अब ज्यादातर लोगों को प्रॉब्लम यही आती है सेकंड से फर्स्ट गियर आने में। वो प्रॉब्लम कहाँ आती है और क्यों आती है अब मैं आप लोग को डेमोन्स्ट्रेट करता हूँ। तो प्रॉब्लम पहले दिखाता हूँ क्या आती होगी आप लोग को। अब मेरी स्पीड जैसे धीरे धीरे स्लो करूंगा मैं, अभी मैं ट्वेंटी थर्टी पे चल रहा हूँ अप्रॉक्स थर्टी पे मैं चल रहा हूँ। अब मैं स्पीड स्लो करता हूँ, अब मेरी स्पीड ट्वेंटी पे है। तो कई लोग सोचते हैं ट्वेंटी पे फर्स्ट गियर डालना है। अब मैं गियर डालता हूँ, ये ये थोड़ा सा फंस रहा है फिर लग रहा है। तो ये इसलिए है क्योंकि फर्स्ट गियर की लिमिट है टेन गियर, टेन तक, टेन के नीचे कार है तभी आपको फर्स्ट गियर लगाना है। ऐसा क्यों है? क्योंकि गियर रेशियो इसका स्टार्टिंग में काफी शॉर्ट है, फर्स्ट और सेकंड गियर में शॉर्ट गियर रेशियो है और थर्ड फोर्थ फिफ्थ जो है टॉल गियर रेशियोज है। तो ये सारी चीजें अब मैं टेक्निकलिटी में तो नहीं जाऊंगा उतना अंदर, बस इतना मैं बता दूं कि फर्स्ट गियर आपका अगर टेन की स्पीड के नीचे है तभी आप डालिए, अदरवाइज आप सेकंड गियर में ही उठा सकते हैं कार को। जैसे कि मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, तो आप स्पीडोमीटर में देख सकते हैं ट्वेंटी से नीचे जा रही कार, तो ट्वेंटी से नीचे है, मैं सेकंड गियर में हूँ। सेकंड गियर में अब मैं कार को पिक कर रहा हूँ तो कार पिक हो जाएगी, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसीलिए इसका गियर रेशियो ऐसे बनाया गया कि फर्स्ट गियर आप टेन की स्पीड से नीचे डालेंगे, टेन की स्पीड से नीचे इंगेज करेंगे तभी अच्छे से होगा, अदरवाइज वो फंसेगा क्योंकि वो उस गियर रेशियो मतलब उस आर पी एम बैंड में वो फिट नहीं बैठता है और इसीलिए उसमें प्रॉब्लम आती है फिर। तो अब मैं आप लोग को थोड़ा गियर रेशियो और इन सारी चीज़ों के बारे में समझा देता हूँ थोड़ा कि ये सब कैसे काम करता है।
तो आप लोग देख सकते हैं इस वक्त मैं सेकेंड ट्वेंटी की स्पीड पे चल रहा हूँ एंड सेकंड गियर जो है इसका फर्स्ट और सेकंड गियर शॉर्ट गियर है, वो जल्दी रेड लाइन हो जाता है। तो अभी मैं सेकंड में आप लोग देख सकते हैं, अब मैं पिक करता हूँ कार को, तो आप लोग देख सकते हैं इसमें आर पी एम जल्दी बढ़ रहा है। अब मैं थर्ड डालता हूँ तो थर्ड में आप लोग देखिएगा आर पी एम की स्पीड जो है, स्पीडोमीटर तो तेज भाग रहा है, स्पीड तो उतनी अच्छी से गेन हो रही है, लेकिन आपका आर पी एम मीटर जो है वो धीरे धीरे बढ़ रहा है। इसी को कहते हैं टॉल गियरिंग। जब टॉल गियरिंग होती है तो कार ज्यादा देर तक स्पीड बढ़ा सकती है एंड वो रेड लाइन नहीं करेगी। तो आसान भाषा में आप इसको ऐसे समझ सकते हैं। तो यही इसके पीछे का रीजन है कि आपको फर्स्ट गियर में प्रॉब्लम होती है। अब मैं फर्स्ट गियर इसमें डालना चाहूँ, जैसे अब मैंने न्यूट्रल कर दी है कार, कार मेरी न्यूट्रल है, अब मैं फर्स्ट गियर डालता हूँ तो फर्स्ट गियर फंस रहा है, क्योंकि फर्स्ट गियर की लिमिट है टेन, आप लोग देख सकते हैं टेन पे वो फंस रहा है। तो इसीलिए फर्स्ट गियर में आप लोग को दिक्कत आती है। तो मेनली प्रॉब्लम यही है कि ये टॉल गियरिंग और शॉर्ट गियरिंग का खेल है। तो इसमें फ्री स्टाइल में और थ्री सिलेंडर वाली बेसिकली जो कार्स हैं उनमें आपको फर्स्ट गियर में प्रॉब्लम आएगी आएगी थोड़ी बहुत, बट ये प्रॉब्लम नहीं है, ये एक तरीके का गियर रेशियो है जो कि लोगों को सूट नहीं करता है। तो फिर लोगों को लगता है कि गियर बॉक्स में कोई प्रॉब्लम है, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। गियर बॉक्स टोटली सही है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, गियर बॉक्स में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो जैसे कि अभी मैं फिर दिखा देता हूँ, सेकेंड गियर में आप लोग देख सकते हैं आर पी एम स्पीड बहुत जल्दी से बढ़ रही है आर पी एम, एंड अब थर्ड गियर में उतनी तेज नहीं बढ़ रहा आर पी एम। एंड अब मैं फोर्थ गियर डालता हूँ, फोर्थ गियर में आप लोग देख सकते हैं उतना तेज नहीं बढ़ रहा है, फोर्थ गियर में और स्लो हो गई आर पी एम की स्पीड। तो इसी को कहते हैं third fourth fifth tall gears हैं इस कार के। तो ये स्पीड पे क्रूज करने के लिए एंड फर्स्ट और सेकंड पिकअप पेस को जो पिकअप तेज करने के लिए, तो इसीलिए फर्स्ट गियर आपका फंसता है। तो यही चीजें थी जो मैं आप लोग को समझाना चाह रहा था। आपको पहले ही बता दूं कि कार में ऐसा कुछ नहीं है कि कार में आ, कोई डिफेक्ट है, क्योंकि कई लोग ये मैसेज कर रहे थे एंड कई लोगों ने एक दो मैंने शायद वीडियोस भी देखे हैं जिसमें लोग इसको एज अ डिफेक्ट कोट कर रहे हैं। कुछ ओनर्स ही हैं, उन्होंने ऐसे बता रखा है वीडियो में कि डिफेक्ट है, बट एक्चुअली में ये कोई भी डिफेक्ट नहीं है। तो इसीलिए मैंने आप लोग को पूरा डेमोन्स्ट्रेट तो पहले आप लोग देख ही चुके हैं वीडियो में। तो बात यही है कि आप कोई भी कार लेंगे इस समय तो उनमें गियर रेशियो स्टार्टिंग में शॉर्ट ही रखे जाते हैं ताकि सिटी में चलाने में आपको इजी हो एंड आपको पिकअप जब अच्छा खासा लेना हो तो फिर वो शॉर्ट गियरिंग आपको काफ़ी फ़ायदा देती है, क्योंकि जल्दी पावर डिलीवरी आती है, क्योंकि आर पी एम जल्दी हाई हो जाते हैं उसमें। तो ये सारी चीज़ें हैं। जैसे कि इसमें अगर मैं फ्री स्टाइल की पर्टिकुलर बात करूं तो इसमें फर्स्ट गियर अभी नॉर्मली लग गया, सेकंड गियर और थर्ड गियर ये थोड़े से शॉर्ट हैं, थर्ड थोड़ा सा टॉल है, मतलब ये मिड मिड का गियर है, एंड फोर्थ और फिफ्थ टॉल गियर्स हैं। इसमें आपके आर पी एम जल्दी नहीं बढ़ेंगे और स्पीड बढ़ेगी। फोर्थ और फिफ्थ गियर क्रूज करने के लिए।
फर्स्ट सेकंड थर्ड जो है पिकअप आपका गेन करने के लिए है, कार को एक मोशन में लाने के लिए, तो इसलिए इन गियर्स में आर पी एम जो है जल्दी बढ़ते हैं। तो इसीलिए आपको यहाँ पे थोड़ी बार कई बार ये गियर लगाने में प्रॉब्लम होती है। बट मैं आप लोग को बता दूं पर्टिकुलर फ्री स्टाइल में प्रॉब्लम नहीं है, एक्चुअली प्रॉब्लम है ही नहीं। ये आजकल आप अल्ट्रोज चलाएंगे वो भी थ्री सिलेंडर इंजन के साथ आती है पेट्रोल में, तो उसमें भी यही आपको देखने को मिलेगा। अगर आप ट्वेंटी के ऊपर है, ट्वेंटी की स्पीड पे हैं, टेन से ऊपर है, तो अगर आप उसमें भी गियर डालेंगे पहला गियर, तो उसमें भी थोड़ा सा ऐसे फंसेगा, वो होता है। आप कभी ये ट्राई करके देख लेना, आप ट्वेंटी की स्पीड पे हो उतने पे आप रिवर्स लगा के देखना, रिवर्स भी फंसेगा। और अगर आप ज़्यादा ज़ोर से लगाओगे तो खूब ज़ोर से आवाज़ करेगा खच करके, तो वो वही होता है क्योंकि वो उस आर पी एम बैंड में फिट ही नहीं बैठता रिवर्स गियर। एंड जब गाड़ी मोशन में होती है तो पूरा वो जो उसका मैकेनिकल जो सारी चीज़ें घूमती रहती हैं पार्ट्स, वो फिर पूरा अपोजिट डायरेक्शन में उनको घूमना होता है, तो इसीलिए रिवर्स गियर नहीं लगता। बट फर्स्ट गियर में इसीलिए आवाज़ नहीं आती है, लेकिन फंसता है थोड़ा सा, क्योंकि वही मैंने आप लोगों को बताया कि आर पी एम की बैंड की प्रॉब्लम है। एंड अगर आप लोग को लगता है, कई लोग ऐसे परेशान दिख रहे थे फ्री स्टाइल में, उन्होंने कमेंट भी किया था नीचे मुझे वीडियो में कि बता दीजिए प्लीज़ ये डिफेक्ट है क्या, मैं वारंटी क्लेम करूं? तो वारंटी क्लेम करने की कोई ज़रूरत नहीं है और शायद आपको क्लेम मिलेगा भी नहीं। मिल भी गया तो कोई फ़ायदा नहीं है, आपकी प्रॉब्लम दूर नहीं होगी। अगर आपका पूरा का पूरा गियर बॉक्स भी कंपनी ने नया डाल दिया ना, तब भी वो आपको ये चीज़ फील होगी, क्योंकि ये कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। ये एक्चुअली में एक मतलब आप समझ लीजिए एक ड्राइविंग सेटिंग है, ये कंपनी की कोई इशू नहीं है। तो यही चीज़ मैं आप लोग को इस वीडियो में समझाना चाह रहा था। एंड एक और इशू जो लोग कोट करते हैं लेफ्ट साइड पुलिंग का, तो उस पर भी मैं वीडियो बनाऊंगा, उस पर मैं थोड़ा सा रिसर्च कर रहा हूँ, हो सकता है कि उस पर काफ़ी अच्छा मैं वीडियो दे दूँ, तो उसका भी वेट कर लीजिएगा आप लोग। एंड ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, एंड वीडियो को लाइक कर सकते हैं पसंद आया, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सीट बेल्ट पहनिए, हेलमेट पहनिए एंड सेफ चलिए। Good bye.